क्या आप एक Aircraft Maintenance Engineer Structures हैं और आप आस्ट्रेलिया में काम करने, रहने या स्टडी करने के एचुक हैं। अगर हाँ, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में हम आपको आस्ट्रेलिया में Aircraft Maintenance Engineer Structures के करियर स्कोप और प्रोफाइल से जुड़ी महत्वपून जानकारियों के बारे में बताने जा रहे हैं। इस वीडियो को इंग्लिश में देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर क्लेक करें। Aircraft Maintenance Engineer Structures के लिए उप्यूग तून इंडस्ट्री सेक्टर्स को देखेंगे। यहां Aircraft Maintenance Engineer Structures को नौकरी के लिए आसान तथा अच्छे अबसर प्राप्त हो सकते हैं। हम Aircraft Maintenance Engineer Structures के प्रोफाइल पर आस्ट्रेलिया में काम करने के लिए न्यून्तम एजुकेशन और एक्स्पीरियन्स की जरूरतों को भी देखेंगे। हम यह भी देखेंगे कि आपके प्रोफाइल के लिए स्किल, लेवल, लाइसन्स और रेजिस्ट्रेशन की क्या जरूरते हैं। हम Aircraft Maintenance Engineer, Structures के प्रोफाइल पर काम करने वाले पुरुष तथा महिलाओं की जेंडर रेशियो और मुख्या आयू वर्ब पर भी चर्चा करेंगे। Current Job Openings, पिछले पांच सालों का Analysis, Future Expectations और Career Scope भी इस वीडियो में चर्चा का विशय रहेंगे। हम Aircraft Maintenance Engineer, Structures के औसतन सापताहिक वाकावज और वेज रेट या तंखवाह की भी चर्चा करेंगे। वीडियो के एंड में, हम आपको अलग-अलग वीजा आप्शन्स के बारे में बताएंगे जिन में मुख्य हैं, आस्ट्रेलिया में काम करने, पर्मनेंट रेजिडिनसी पाने, और इस प्रोफाइल पर आस्ट्रेलिया में पढ़ाई करने के वीजा आप्शन्स। तो पूरी जानकारी पाने के लिए वीडियो के अंग तक हमारे साथ बने रहे, अब आपका और समय न लेते हुए आईए शुरू करते हैं। इस कोड को ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलिंड स्टैंडर्ड क्लासिफिकेशन ओफ उक्यूपेशन या ANZSCO कोड कहा जाता है। यह ANZSCO कोड आपको किसी भी प्रफेशन में आपकी जिम्मेदारियां तथा जॉब रोल के बारे में जानकारी देता है। उस्ट्रेलिया की राष्ट्रिय स्टेटिस्टिक्स एजेंसी, उस्ट्रेलियन ब्यूरो अव स्टेटिस्टिक्स, ABS इन कोड के रिचता हैं। और ABS के द्वारा ही इन कोड को समय समय पर एवाल्यूएट और रवाइस किया जाता है। तो चलिए अब आपके व्यवसाय के ANZSCO Profile Definition के बारे में जानते हैं। Aircraft Maintenance Engineer, Structures के प्रोफाइल का ANZSCO Code 323113 है। ABS के Original Content की Authenticity को बरकरार रखने के लिए, Profile Description और कुछ दूसरे तथियों को हम यहाँ इंग्लिश भाशा में ही दिखाएंगे तकि उनकी Originality और Integrity बनी रहे। Aircraft Maintenance Engineer, Structures, Inspects, Dismantles and Re-Assembles Aircraft Structures, and Repairs and Replaces Components of Aircraft Frames. Works with both Metal and Carbon Fiber Composite Materials. Australia में ऐसे बहुत से Industry Sectors हैं जहाँ आपके Profile के Candidates के लिए रोजगार के अच्छी अवसर हैं। आए एक बार कुछ जरूरी Job Sectors और Industries पर नजर डालते हैं। Aircraft Maintenance Engineer, Structures के Profile पर काम करने वाले ज्यादातर Candidates मुख्य रूप से Manufacturing, Transport, Postal और Warehousing, और Public Administration और Safety में कार्यरत हैं। Australia में अलग-अलग व्यवसायों में आवश्यक्ता के हिसाब से Employees की शिक्षा से जुड़ी विभिन मांगे हो सकती हैं। और आपका Skill Level Australian Bureau of Statistics के हिसाब से ते होता है। एक Aircraft Maintenance Engineer, Structures के Profile पर काम करने के लिए आपके पास EQF Certificate एव या बराबर की अन्य योगिता ज़रूरी है। और Aircraft Maintenance Engineer, Structures का Skill Level 3 है। Australia और New Zealand के हिसाब से इस ग्रुप के Job Level में EQF Certificate एव और Higher Qualification की ज़रूरत होती है। इसके इलावा कुछ केसेज में Educational Qualification की जगह पर आपका 3-5 वर्ष का सम्बंधित Experience भी काम आ सकता है। अन्य कुछ मामलों में आपको Experience के साथ On-Job Training की ज़रूरत भी हो सकती है। अगर आप Australia में Skilled Immigration Visa के लिए Application फाइल करते हैं तो आपको Migration Skills Assessment की ज़रूरत रहती है। जो आपके Profile के हिसाब से अलग-अलग Assessment Bodies के जरिये की जाती है। हर Assessment Body का अपना अलग Assessment Criteria और Experience की अलग-अलग ज़रूरते होती है। अगर आप Aircraft Maintenance Engineer, Structures के Profile पर Skill Assessment फाइल करना चाहते हैं तो आपको एक वर्ष Experience की ज़रूरत है। यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि Experience की ये Requirement सिर्फ Skill Assessment के लिए मान्य है, परंतु Employees की जॉब के लिए Experience Requirement इस से अलग हो सकती है। आइए अब जानते हैं कि आपके काम में आमूमन किस उम्र के लोगों की ज़्यादा हिस्सेदारी है। Australian Bureau of Statistics के लेटिस्ट सर्वे के हिसाब से आपके प्रोफाइल पर जॉब करने वाले लोगों का में एज ग्रूप में 49 से 54 बर्ष है और और सतन आयू 46 साल है। जैसा कि आप जानते ही है कि अलग-अलग व्यवसायों में पूरुशों और महिलाओं की गिंती तथा रेशियो काम के हिसाब से अलग-अलग होती है। तो आईए अब आपके प्रोफाइल में पूरुश तथा महिलाओं की जेंडर रेशियो पर नजर डालते हैं। एक्राफ्ट मेंटेनेंस एंजिनियर स्ट्रक्चर्श में महिलाओं का आठ तशमलव साथ प्रतिशत हिस्सा है। अस्ट्रेलिया में ज्यादातर प्रोफाइल में काम करने का नियत समय एकसा नहीं है और ज्यादातर स्किल्ड वरकर्स फुल टाइम या पार्ट टाइम बेसिस पर काम करते हैं। फुल टाइम या पार्ट टाइम काम करने पर आपका वेतन हफ़ते या घंटों के हिसाब से तै किया जाता है। अगर हम आपके प्रोफाइल की बात करें तो एरक्राफ्ट मेंटेनेंस एंजिनियर, स्ट्रक्चर्ज के प्रोफाइल के 94.2 लोग फुल टाइम काम करते हैं। इस फील्ड में फुल टाइम काम करने वालों के लिए हफ़ते में एवरेज काम करने का टाइम 49.9 घंटे हैं. जॉब ओपनिंग्स की गिंती, कमपनी टर्नोवर और एम्पलॉइमेंट ब्रोथ के उपर निर्भर करती है. पिछले पांच सालों तक के स्टेटिस्टिक्स के हिसाब से इस फील्ड में एक्सपेक्टिड जॉब ओपनिंग्स 5000 हैं. एरक्राफ्ट मेंटिनेंस एंजिनियर स्ट्रक्चर्ज के केस में यह गिंती और सतन सत्र पर है. ऐसा माना जा रहा है कि आने वाले कुछ वर्षों में यहंग अच्छी व्रिद्धी दर प्राप्ट कर सकता है. ऐस्ट्रेलिया में कुछ ऐसे काम है जहां एप्लिकेंट्स को अपने प्रोफाइल से जुड़े लाइसेंसिंग बॉड़ी से लाइसेंस तथा रेजिस्ट्रेशन लेने की ज़रूरत होती है. अगर हम एरक्राफ्ट मेंटेनेंस एंजीनियर स्ट्रक्चर्स के प्रोफाइल की बात करें तो इस प्रोफाइल के लिए हमें लाइसेंस तथा रेजिस्ट्रेशन की कुछ केसेंस में ज़रूरत हो सकती है. अब हम सबसे महत्वपून फाक्टर एवरेज वीकली अर्निंग को स्टडी करेंगे. आस्ट्रेलिया में सभी व्यवसायों की ओसतन सापताहिक आए 1300 आस्ट्रेलियाई डॉलर्स है. ABS के हालिया सवे के मुताबिक, Aircraft Maintenance Engineer, Structures का ओसतन सापताहिक वेतन, टैक्स डिड़क्शन से पहले 1769 आस्ट्रेलियाई डॉलर्स है, जिसमें से आपके सालरी स्लाब के अनुसार टैक्स की कटोती करी जाती है. अगर आप किसी भी स्ट्रीम में Permanent Residency के लिए Application फाइल करना चाहते हैं, तो प्रोसेस शुरू करने के लिए पहला कदम Migration Scale Assessment है. इसके अलावा कुछ केसे में, जैसे वर्क पमित या अपनी पढ़ाई खत्म करने के बाद Professional Year शुरू करने के लिए आम तोर पर Migration Scale Assessment के Positive Result की जरूरत होती है. आस्ट्रेलिया में विभिन Profile Categories के लिए अलग-अलग Assessment Bodies हैं, Aircraft Maintenance Engineer, Structures के लिए Migration Skill Assessment, Trades Recognition Australia, तरक के द्वारा की जाती है. अगले सेक्शन में हम आस्ट्रेलिया में जॉब के लिए अप्लाई करने और नौकरी पाने के कुछ जरूरी स्टैप्स के बारे में चर्चा करेंगे. हम सबसे ज्यादा मशहूर तथा जाने माने जॉब पोर्टल को भी देखेंगे. यहाँ आप अपने प्रोफाइल से जुड़े विभिन रोजगारों के लिए मौजूदा आप्शिन्स को देख सकते हैं. लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आपको अभी तक ये विडियो पसंद आई है, तो आप हमें सब्सक्राइबर टारगेट 50,000 चैलेंज को हासिल करने और जीतने में हमारी मदद करें. क्रिप्या अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वर्ष के अंग तक 50,000 सब्सक्राइबर्स को अचीव करने के हमारे लक्षे को प्राप्त करने में हमारी मदद करें हम आपके सहयोग की सराहना करते हैं और अगर हमें इस विडियो पर 100 लाइक्स मिलेंगे तो हम आपके लिए इस प्रोफाइल के पी आर प्रोसेस और विजा फाइलिंग पर एक डिटेल्ड विडियो बनाएंगे इसके इलावा हमें कमेंट में ये जरूर बताएं कि आप इस सीरीज में नेक्स्ट विडियो किस विशे पर देखना चाहते हैं क्या आप आस्ट्रेलिया में नौकरी के लिए ओनलाइन या ओफलाइन अप्लाइन करना चाहते हैं? अगर आप फिलहाल आस्ट्रेलिया में हैं या फिर इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल या किसी अन्य जगह से भी किसी आस्ट्रेलियन जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो एक प्रोफेशनल के रूप में आपके लिए सबसे कठिन कार्य, जॉब आप्शिन्स अपने सेक्टर की जॉब्स के लिए ओनलाइन या ओफलाइन अप्लाई करना तथा ओनलाइन ओफलाइन इंटिव्यूस के लिए तयारी करना, अपना बायोडिता तथा रिज्यूम तैयार करने से पहले, आपको यह समझना चाहिए कि आस्ट्रेलियन इंप्लॉयर वास्तव में आपसे क्या एक्सपेक करता है? एक अच्छी तरह से तयार किया गया रिज्यूम रिक्रूटर का ध्यान खीच सकता है और आपको अन्य उमीदवारों से श्रेश्ट दिखा सकता है. सक्रिय भाशा की वर्द्स और कुछ छोटे बदलावों का सही जोर किसी भी आम रिज् और हमारी एक्सपेक्ट रिज्यूम राइटिंग टीम की सेवाएं ले सकते हैं या हमारी रिज्यूम से समबंधित विडियोज को देख सकते हैं जिसमें ऑस्ट्रेलियन स्टैंडर्ड के हिसाब से एक परफेक्ट रिज्यूम लिखने की जानकारी उपलब्ध है. औस्ट्र सकता है. इसके इलावा आप हमारी टीम के साथ अपना सीवी भी साजह कर सकते हैं, जिससे आप डिरेक्ट एम्प्लॉयर्ज और एम्प्लॉयमेंट एजेंसियों के हमारे वालियोबल नेटवर्क को आपके लिए उप्यूकत अफसर खोजने के लिए हमारी टीम से मदद ले स सकते हैं. अद्जून, करियर वन, करियर जेट, और इंडीड ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया में ओनलाइन नौकरी खोजने के लिए कुछ दूसरे पसंदीदा नाम है. इसके इलावा टॉप 15 जॉब पोर्टल्स की एक डिटेल्ड लिस्ट भी डाउनलोड करें जहां आप अपनी प्रोफाइल के लिए ऐस्ट्रेलिया में सबसे सूटबल इंप्लॉइमन्ट का अवसर पाने के लिए ऑनलाइन अप्लाइ कर सकते हैं. अब हम ऐस्ट्रेलिया के पर्मनेंट रेजिदेंसी या वर्क पर्मित्स पाने के लिए उपलब्द वीजा सब ख्लास अस के बा Skilled Migration Visors, Subclass 189 यो की Permanent Residency पाने की Direct Subclass है State या Regional Nomination Visors, Subclass 190 और 491 यो State Nomination के द्वारा PR तथा TR पाने के रास्ते है Permanent Residence, Skilled Regional, Visa Subclass 191 और 887 यो की 491 तथा 480 की Continuity में PR पाने के रास्ते है Employer Sponsored Visors, Subclass 186, 187, 482 और 457 जिनके द्वारा आप Employees से सीधी Sponsorship या Nomination के थ्रू PR तथा वक पर मिट प्राप्ट कर सकते हैं Business Innovation, Investment और Entrepreneur Stream Visors, Subclass 188 और 188 जिसके द्वारा आप किसी व्यवसाए में Invest करके या फिर किसी Innovative Idea यो कि Australia को Economically तथा Socially Help कर सके के द्वारा PR तथा Work Permit प्राप्ट कर सकते हैं कुछ Specific Targeted Sectors के लिए Global Talent Visa और Subclass 476 Skilled Recognized Graduate Visa एक अन्य विकल्प है इन में से ज्यादा तर वीजा, Applicants को काम करने का अवसर देते हैं और Australia में हमेशा के लिए Settle होने का मार्प्रदर्शित करते हैं हाला कि ये वीजा आम तोर पर उपलब्द तो रहते हैं लेकिन हर ओक्यूपेशन के लिए हमेशा खुले नहीं होते हैं तो अगर आप देखना चाहते हैं कि Aircraft Maintenance Engineer Structures के प्रोफाइल के लिए कौन से वीजा सब प्लास से स्खुले हैं तो आप दिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर क्लिक करें आप Aircraft Maintenance Engineer Structures के लिए PR Filing पर बनी हमारी dedicated वीडियो भी देख सकते हैं जिसका टाइटल Australian Permanent Residency and Work Visa Filing Process for Aircraft Maintenance Engineer Structures है इस सीरीज में आपको Aircraft Maintenance Engineer Structures के लिए Permanent Residency फाइल करने की step by step जानकारी मिलेगी वीडियो में अब चर्चा करने वाली अगली बात Australia में Study और सेटल होने के लिए उपलब्ध Visa विकल्प और Visa सब काटेगरीज हैं तो आएए इसकी एक संक्षिप जलग देखते हैं अगर आप एक स्टूडेंट हैं और Aircraft Maintenance Engineer Structures बनना चाहते हैं तो आस्ट्रेलिया पढ़ाई और सेटल होने के लिए दुनिया के सबसे पसंदीदा जगहों में से एक हो सकता है एक स्टूडेंट सब क्लास 500 के तहट अपना Study Visa फाइल कर सकता है हर स्टूडेंट को पढ़ाई के दौरान काम करने का अधिकार मिलता है और सब क्लास 485 के तहट पढ़ाई खत्म करने के बाद Work Permit भी मिलता है जिसे Post Study Work Visa कहा जाता है अगर आप Study Visa में इंटरिस्टेड हैं और अपने लिए Best Colleges और Universities के बारे में ज्यादा जानकारी चाहते हैं तो Study Visa से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए आप हमारी वेबसाइक पर जा सकते हैं इस वीडियो के लिए हमारी टीम ने अलग-अलग authentic sources से जानकारी को एकठा करने और verify करने में कड़ी मेहनत की है अगर अब तक की वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई है और भविश्य में भी इसी तरह के प्रयासों को जारी रखने के लिए आप हमारी टीम को appreciate या प्रेरित करना चाहते हैं तो क्रिपया हमारे चैनल को subscribe करें और bell icon को दबाएं साथ ही इस वीडियो को like करें और अपने दोस्तों के साथ सरूर share करें अगर आपको immigration से संबंधित किसी और जानकारी या मदद की जरूरत है या फिर आप अपने विदेश जाने के सपने के लिए किसी भी तरह की पूछताच करना चाहते हैं तो आप हमारी registered migration consultants की टीम के साथ धिक expert counseling session ले सकते हैं हमारे माहिर consultants आपकी profile के बारे में अच्छे से समीक्षा करके आप से detail में चर्चा करेंगे इस expert session से आपको हर मुमकिन immigration options को ढूरने में मदद मिलेगी हम आपको आपके profile से जुड़ी हकीकत और आंकडों के साथ हर सच्चा ही बताएंगे सो अगर आप तरसली से अपने immigration की opportunities के बारे में जानना चाहते हैं तो अभी description में दिये गए booking link पर क्लिक करें और अपना expert session रिज़र्व करें हम अपने दुनिया भर के दर्शकों के लिए सभी तरह की immigration की सेवाओं के साथ उन्हें one-stop online platform देते हैं आप हमारे immigration में माहिर टीम के जरिये online counseling session, migration skills assessment की application filing और सभी तरह के visa processing में मदद पा सकते हैं हम Australia में companies को विदेशी manpower hire करने तथा work और दूसरे visas की filing वर अन्य संबंधित activities में भी मदद करते हैं इसलिए अगर आप Australia में अपनी company चला रहे हैं, तो हम आपकी company के लिए best suitable employees धूंडने में आपकी मदद कर सकते हैं अगर आप अपने skill assessment और immigration के लिए अपनी eligibility की assessment खुद से करना चाहते हैं, तो description में दिये link पर click करें और अपनी self assessment खुद चेक करने के लिए हमारी app भी download करें अपनी profile के बारे में और जानकारी के लिए हमारे work visa, immigration और skilled migration की filing से जुड़े सभी videos देखें और हमारे YouTube channel को subscribe, like और share करना न भूलें दुनिया भर की immigration की ताजा और सच्ची जानकारी जानने के लिए bell icon को भी जरूर दबाएं ताकि आपको हर नए वीडियो का notification सबसे पहले मिले हमें आशा है कि इस वीडियो से आपको आस्ट्रेलिया में आपके career की opportunities के बारे में detail जानकारी मिली होगी इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और जल्द ही हम एक नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे